नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में इस समय इस बात की जोर आजमाइश चल रही है कि कौन सा नेता अपने विरोधी दल के नेता पर कितनी भद्दी टिप्पणी कर सकता है। गुंडे मवाली जैसे शब्द तो बेहद छोटे साबित हो गए हैं। नए नए शब्द निकालकर लाए जा रहे हैं और विरोधी पर दागे जा रहे हैं। महाराष्ट्र में पहली बार लड़ाई छह दलों के बीच दिखाई दे रही है, लेकिन बात जुबानी जंग की करें तो तीन दल ही इसमें आगे दिखाई दे रहे हैं। शिवसेना यूबीटी इसमें पहले नंबर पर है और वैसे ही पार्टी के नेता कहते हैं हम तो सर्टिफाइड गुंडे हैं, हमें किसी का लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है। तो दूसरी तरफ कांग्रेस और बीजेपी के नेता भी एक दूसरे पर बेहद गंदे शब्दों का इस्तेमाल करने से पीछे नहीं हट रहे हैं। इस बीच कुछ तस्वीरें भी सामने आई हैं जो इस लड़ाई को और भी भयानक स्थिति में ले जाती दिखाई दे रही हैं, जिसके बाद अब यह कहा जा रहा है कि चुनाव में अब कोई विरोधी नहीं है, या तो दोस्त है या फिर दुश्मन, और दुश्मन के साथ दुश्मन जैसा ही बर्ताव करना है, छोड़ना नहीं है। ऐसा एक वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर सामने आया है, जहां राज्य के cm eknath shinde को पहले एक युवक ने काला झंडा दिखाया और उसके बाद उन्हें गाली भी दी, गद्दार कहा गया, जिससे भड़के शिंदे सीधे कांग्रेस कार्यालय चले गए और मौके पर मौजूद कांग्रेस नेताओं को जमकर सुना दिया। तो क्यों शिंदे आ गए हैं टारगेट पर, इसी को लेकर आज हम अपनी स्पेशल रिपोर्ट में बात करेंगे। नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। महाराष्ट्र के cm eknath shinde का एक वीडियो सोशल मीडिया पर इन दिनों वायरल है। इसमें वो बेहद गुस्से में नजर आ रहे हैं और कांग्रेस उम्मीदवार के चुनाव कार्यालय में जाते दिखाई दे रहे हैं। इस दौरान वे कहते हैं, ऐसा सिखाते क्या आप लोग। बताया जा रहा है कि वीडियो 11 नवंबर का है, लेकिन ये अब वायरल हो रहा है। देर रात शिंदे अपने काफिले के साथ साकी नाका इलाके से गुजर रहे थे। इसी दौरान संतोष काटके नाम के युवक ने शिंदे को काला झंडा दिखाया और उन्हें गद्दार कहा। साथ ही उनके काफिले को रोकने की कोशिश भी की गई। यह पूरी घटना कांग्रेस उम्मीदवार और पूर्व मंत्री नसीम खान के चुनावी कार्यालय के बाहर हुई, जिसका किसी ने वीडियो भी बना लिया और अब वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। बाद में संतोष कटके को सुरक्षा कर्मियों ने हिरासत में लेकर पुलिस को सौंपा था। हालांकि पुलिस ने उसे छोड़ दिया और जाने के लिए कह दिया। इसके बाद संतोष कटके अपने पिता के साथ uddhav thackeray के घर मातोश्री पहुंचे। यहां दोनों का uddhav thackeray ने स्वागत किया। दोनों ने शिवसेना यूबीटी की सदस्यता ली और यह सदस्यता uddhav thackeray ने दिलाई। संतोष ने मीडिया को बताया कि eknath shinde को देखते ही उसका गुस्सा फूट पड़ा था और उसने गुस्से में ऐसा बोल दिया। अब चांदीवाला से कांग्रेस उम्मीदवार नसीम खान ने इस पूरे मामले में eknath shinde पर ही हमला बोल दिया। उन्होंने कहा कि चुनाव चल रहा है, कई जगह विरोध का सामना भी करना पड़ता है, लेकिन इसका मतलब यह तो नहीं है ना कि आप विरोधी राजनीतिक दल के कार्यालय पर जा धमके और वहां अपनी ताकत दिखाने की कोशिश करें। मुख्यमंत्री का कांग्रेस के चुनाव कार्यालय पर आना और यहां आकर हमारे लोगों को धमकाना किसी भी नजरिए से सही नहीं ठहराया जा सकता, लेकिन हम इसका राजनीतिकरण नहीं करना चाहते। लोकतंत्र में आलोचना का स्थान होना चाहिए। हम भी कई वर्षों तक मंत्री और विधायक रहे हैं। इस तरीके का व्यवहार जो आचार संहिता का भी उल्लंघन माना जाता है कि किसी दूसरे राजनीतिक पार्टी के कार्यालय में आप कैसे घुस सकते हैं।
वैसे अब इस घटना को लेकर कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। वोटिंग में तो अभी सप्ताह भर का समय बचा हुआ है, ऐसे में इस तरह के टकराव आगे और भी तेज हो सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही हम ये भी बता दें कि eknath shinde को uddhav thackeray भी कई बार सार्वजनिक मंच से गद्दार कह चुके हैं। दरअसल 2 जून 2022 को शिवसेना में दो फाड़ हो गई थी। eknath shinde ने पार्टी तोड़ी, 40 विधायक अपने पाले में किए और बीजेपी के साथ मिलकर महाराष्ट्र में सरकार बना ली। चुनाव आयोग ने पार्टी का नाम और निशान तीर धनुष शिंदे गुट को दिया था। ठाकरे गुट का नाम यानी शिवसेना उद्धव बाला साहब ठाकरे रखा गया था। बाद में यह विवाद सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि शिंदे सरकार बनी रहेगी। इसके बाद साल 2023 में शिवसेना उद्धव ने 20 जून को गद्दार दिवस के रूप में मनाया था। वैसे चुनाव में उद्धव गुट की तरफ से शिंदे के खिलाफ बेहद तीखे बयान दिए जा रहे हैं और इसका सबसे बड़ा कारण है कि uddhav thackeray और eknath shinde दोनों का वोट एक ही है, क्योंकि पार्टी भी तो सेम है, एक ही जगह से निकले हैं। दोनों कट्टर हिंदुत्व की राजनीति करते हैं। विधानसभा चुनाव में उनचास सीटों पर शिवसेना के दोनों गुट आमने सामने हैं। ऐसे में इस बार दोनों के बीच असली और नकली का भी फैसला हो जाएगा। लोकसभा चुनाव में मुकाबला लगभग बराबरी का रहा था। उद्धव गुट 21 सीटों पर चुनाव लड़ा और 9 सीट पर जीत दर्ज की थी। दूसरी तरफ 15 सीटों पर शिंदे गुट लड़ा था और 7 सीट पर उसने जीत हासिल की थी। 13 सीटों पर ये दोनों ही दल आमने सामने थे, जिसमें से उद्धव गुट को 7 और शिंदे गुट को 6 सीटों पर जीत मिली थी। यानी लोकसभा चुनाव में दोनों के बीच मुकाबला लगभग बराबरी वाला रहा था। उद्धव को एक सीट भले ही ज्यादा मिल गई, लेकिन पूरे चुनाव में नतीजों में शिंदे गुट की शिवसेना का स्ट्राइक रेट उद्धव गुट से अच्छा रहा था। ऐसे में अब विधानसभा चुनाव में दोनों ही दलों के बीच एक बार फिर से असली और नकली की जंग छिड़ गई है और इसमें जो गुट भारी पड़ेगा उसी गुट का गठबंधन भी विधानसभा चुनाव में भारी पड़ेगा, यह भी लगभग लगभग तय माना जा रहा है। वैसे अगर बात की जाए तो सिर्फ eknath shinde ही निशाने पर नहीं है, बल्कि महाविकास अघाड़ी के नेताओं पर भी बीजेपी की तरफ से तीखे हमले किए जा रहे हैं। योगी आदित्यनाथ ने तो बटोगे कटोगा का नारा देकर पहले ही राज्य की राजनीति में बेहद उथल पुथल मचा रखी है। योगी के नारे के चलते महायुति गठबंधन में ही फूट पड़ती दिखाई दे रही है। नाराज अजीत पवार ने तो साफ कह दिया कि उन्हें एनसीपी के उम्मीदवार वाली किसी भी सीट पर आदित्यनाथ के प्रचार की जरूरत नहीं है। शुरुआत में eknath shinde की शिवसेना योगी के साथ दिख रही थी, लेकिन बाद में उसने भी योगी के नारे से खुद को दूर कर लिया है। मामला हाथ से फिसलता देख प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर कहा है कि सेफ हैं, एक हैं तो सेफ हैं, इस बात का नारा दे दिया। योगी के नारे को लेकर तो चुनाव आयोग तक शिकायत की गई। वैसे विपक्षी गठबंधन ये तय मानकर चलता है कि उसकी शिकायतों पर चुनाव आयोग की तरफ से किसी तरह की कोई कार्रवाई नहीं होनी है।
लेकिन वो लगातार शिकायतें कर रहा है। हाल ही में कांग्रेस का प्रतिनिधिमंडल दिल्ली में चुनाव आयोग पहुंचा था और बीजेपी के खिलाफ आठ शिकायतें दर्ज कराई थी और कहा था कि जांच में शिकायतें सही पाई गई हैं। ऐसे में चुनाव आयोग को कार्रवाई भी करनी चाहिए, लेकिन अभी तक इस पर चुनाव आयोग ने कोई एक्शन नहीं लिया है। तो योगी आदित्यनाथ के बटोगे कटोगे के नारे को लेकर अजीत पवार का बयान आना और बयान के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का यह कहना कि एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, यह दर्शाता है कि उस नारे से महाराष्ट्र में दिक्कतें उत्पन्न हो सकती हैं, क्योंकि अगर अपने ही गठबंधन के सहयोगी उस नारे का विरोध करेंगे तो सामने मुसीबत और भी खड़ी हो जाएगी। तो इसीलिए शायद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से यह कहा गया है कि एक रहेंगे तो सेफ रहेंगे, यानी यह कहना कि मामला वही है, बटेंगे तो कटेंगे में करके इनडायरेक्टली वे में बात कही जा रही है और इशारा किया जा रहा है। दरअसल मोदी जी भी ये समझते हैं कि महाराष्ट्र का चुनाव अगर गड़बड़ होता है तो इसका इफेक्ट दिल्ली के विधानसभा चुनाव में भी दिखाई देगा, इसीलिए यहां के चुनाव को पाले में करना, उसके बाद दिल्ली पर भी सत्ता काबिज करनी, क्योंकि आप जान रहे हैं कब से बीजेपी का वनवास चल रहा है, अभी तक बीजेपी दिल्ली की सत्ता का स्वाद नहीं चख पाई है। नवदर्पण न्यूज को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि अपडेट बड़ी खबरें आप तक पहुंचती रहें। नमस्कार।